जय हिंद एवरीवन। सो गाइस देखो, बहुत सारे लोगों से आपने ना बहुत सारी कहानियां सुनी होगी, nda जाने के लिए क्या करना है, क्या रिटर्न की तैयारी करनी, क्या ssb की तैयारी करनी है। बट यार देखो, एक Ex NDA ही आपको बता सकता है कि क्या चीज आपको nda में नहीं करनी एज अ कैडेट। गाइस कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं जो शायद आपको कोई और बता ही नहीं सकता, मतलब डेफिनेटली जो nda नहीं गया वो ये नहीं बता सकता। What not to do in NDA as cadet. कुछ चीजें nda में बहुत क्लियर एंड क्लियर लिखी हुई है, क्लीन एंड क्लियर है, ब्लैक एंड व्हाइट में है, साफ सुथरी है कि ये काम नहीं करना nda में। किस चीज को nda में बोला जाता है कि ये महापाप है, किस चीज को ये याद रखने को बोला गया है कि ये काम आपको nda में अगर आप कर रहे हो तो फिर तो nda में पास होना ही बहुत मुश्किल हो जाएगा, nda से निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा, nda में रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो गाइज मैं आपको बताऊंगा कि वो क्या-क्या चीजें हैं जो आप लोगों को याद रखनी है कि ये काम आपको nda में करना ही नहीं है, ठीक है। So those of you who has joined my session for the very first time, my name is Akash Srivastava, मैं आपका मेंटर रहूंगा। मैं खुद एक Ex NDA हूं गाइस, 118th course 2007 batch का। आप में से किसी भी बच्चे को nda या किसी भी डिफेंस एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, uh, you can take my help. I qualified NDA 2 2006 first attempt. आप में से किसी भी बच्चे को लगता हो कि कोई भी रिटर्न ssb कुछ भी जानना चाहते हो, पूछ लेना, ठीक है। Now guys, अब सबसे पहली चीज, जो बच्चे nda 1 दे रहे हैं 2025 का, आप लोगों को एक पॉइंट मैं पहले शुरू करने से पहले बता दूं, आपका नोटिफिकेशन कब आ रहा है। आपका नोटिफिकेशन आ रहा है 11 दिसंबर के दिन, ठीक है। ये देख लीजिए, 11 दिसंबर के दिन आपका नोटिफिकेशन आ रहा है। आपका रिटन एग्जाम कब है? आपका रिटन एग्जाम है 13 अप्रैल के दिन। फॉर गॉड सेक प्लीज जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी प्रिपरेशन में लग जाओ। आज जिस दिन आप ये वीडियो देख रहे हो उस दिन से 13 अप्रैल कितनी दूर है वो देख लो और जल्दी से जल्दी प्रिपरेशन में लग जाओ, ठीक है। Now we will discuss कि क्या क्या चीजों का ध्यान रखना है जब आप कैडेट बन जाओ। तो वैसे यार इन चीजों का ध्यान आपको अभी से रखना चाहिए। मैं बच्चों को जब भी पढ़ाता हूं मैं ये बोलता हूं कि आप nda पहुंच के ऑफिसर नहीं बनते हो, आप ऑफिसर होते हो तब आप nda पहुंचते हो, ठीक है। वो ऑफिसर लाइक क्वालिटी आपके अंदर होती है तब आप nda पहुंचते हो, ठीक है। चलो, सबसे पहली चीज आप सभी बच्चों को यहां पर क्या ध्यान देना है। सबसे पहला प्रॉब्लम क्या है यार, कि आप पंचुअल ही नहीं हो। अगर nda में कहीं आपको बोला गया है कि रात में 2 बजे आपकी रिपोर्टिंग है, तो आपको उस जगह 1:59 एएम पर होना है, 2 बजे भी नहीं, मैं कह दे रहा हूं। अगर आपको किसी ने बोला है कि 2 एएम रात के 2 बज रहे हैं जब आपको प्रेजेंट रहना है, तो बॉस उस जगह आपको 159 पे खड़े होना है। पंक्चुअलिटी आपके लिए जीने मरने का सवाल होती है। ये चीज आपको nda में डे वन से सिखाई जाती है। आपको बोला गया है कि यहां होना है इस वक्त, इस वक्त राइट रिग में, राइट टाइम पर, तो वहां होना ही है। और मैं तुमको एक छोटी सी पॉइंट बता देता हूं, ये आप मिस करके देखो nda में, आप किसी जगह पर टाइम से पहुंच के, पहुंचने में मिस करके देखो, आप अपनी जीवन को रोएंगे कि यार ये क्या हो गया, ये मेरे साथ, ये मैंने क्या कर दिया। आप अपने जीवन के लिए रोएंगे कि यार मैं क्या कर दिया मैंने। प्लीज गाइस, पंक्चुअलिटी आपके सर्वाइवल का सबसे बेसिक चीज है nda के अंदर। अगर आप पंक्चुअल नहीं है तो आप NDA Cadet हो ही नहीं सकते। आप nda में टाइम लेट करके देखो, इतनी रिस्ट्रिक्शंस मिलेंगी, इतनी रिस्ट्रिक्शंस मिलेंगी कि आपका भूत बन जाना है। ठीक है, इतनी रिस्ट्रिक्शंस मिलेंगी। नाउ अगला पॉइंट क्या है गाइस, पंक्चुअलिटी के बाद, ओ यार ब्रेकिंग रूल्स, my God यार, ये तो मतलब यार देखो nda में वही मैंने सबसे पहली जो लाइन बोली थी ना, everything is very clear, black and white, कुछ ग्रे नहीं है, कुछ कंफ्यूजन नहीं है। मतलब आपको ऐसा कुछ नहीं है कि यार ये होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, वो वहां पर है तो वो कानून का हिस्सा है। अगर आपसे बोला गया है कि ये करना है तो वो करना है, बोला गया है नहीं करना है तो वो नहीं करना है। आपको दिमाग नहीं लगाना इसमें। कानून बनाया गया है और बहुत साफ साफ सुंदर सुथरे शब्दों में लिखा गया है, ये होगा ये नहीं होगा, और आपने तोड़ा वो कानून और आप गए रिस्ट्रिक्शंस पर। Restriction is a type of punishment. मैं आप लोगों को वीडियोस में बताऊंगा मैं आने वाले टाइम पर। गाइस बच्चे कमेंट करना nda के बारे में और क्या-क्या जानना चाहते हो आप, मैं सब आपको बताऊंगा। आप सभी बच्चों को यह याद रखना है कि restriction is a type of punishment, official punishment. और अगर आपको 35 रिस्ट्रिक्शंस मिल जाती हैं तो आप टर्म बैक हो जाते हो, मतलब आप 6 महीने पीछे हो जाते हो। याद रखिएगा guys, restriction is a very serious offence. और आपने रूल ब्रेक किया, आपने क्लास मिस कर दी, आपने पीटी मिस कर दी, आपने ड्रिल मिस कर दी, आपने कुछ मिस कर दिया, तो गया 7 रिस्ट्रिक्शन, कम से कम 7 रिस्ट्रिक्शन। और फिर आप समझते रहिएगा, फिर 7 7 7 7 जुड़ते जुड़ते जहां 35 हुआ आपका टर्म बैक हो गया। इसीलिए nda में कानून तोड़ना ही पाप है, पाप, ये याद कर लो, ठीक है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट, अगला पॉइंट क्या है गाइस? टेकिंग एकेडमिक्स लाइटली। यार मेरे को ना ये एक बहुत बहुत सीरियस चीज है। क्या आपने यार नेशनल डिफेंस एकेडमी, बच्चे ये बोलते हैं कि सर मैंने आर्मी इसलिए ज्वाइन की थी कि मुझे पढ़ना ना पड़े। बॉस, आपके दिन, जिस दिन से आप nda का एग्जाम निकालोगे उस दिन से जब तक आप भारतीय सेना में काम कर रहे होगे आपको उस दिन तक पढ़ाई करनी पड़ेगी। आपने एकेडमिक्स लाइटली लिया nda के अंदर बंटा धार हो जाना है, बर्बाद हो जाओगे। और ये एकेडमिक्स वाला जो मैं पॉइंटर बोल रहा हूं ना, ये तुमको जरूरत पड़ेगी कि यार पढ़ने की जरूरत तो तुमको उस दिन तक पड़ेगी जिस दिन तक आप रिटायर्ड नहीं हो जाते। समझ लो, जिस दिन तक आप भारतीय सेना में, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में काम कर रहे हो, पढ़ना तो पड़ेगा ही। मेरी बात बहुत अच्छे से समझ लो, बहुत सीरियस है एकेडमिक्स भारतीय सेना में, स्पेशली nda में। अगर आपने पढ़ाई नहीं की तो आपको अपनी करियर ग्रोथ में, मतलब कल को जब आप प्रमोशन के लिए जाओगे, आपको करियर ग्रोथ में बहुत प्रॉब्लम आनी है। प्लीज इस बात को ठीक से समझ लीजिए, आपको अपनी करियर ग्रोथ में बहुत प्रॉब्लम आनी है, इसलिए पढ़ाई पर बहुत विशेष ध्यान दीजिए। अगर आपकी पढ़ाई कमजोर रही तो आपका करियर पाथ बहुत ट्रबल्ड रहेगा। nda गए हो तो पढ़ना पड़ेगा, कोई कंफ्यूजन ना रहे कि पढ़ना नहीं पड़ेगा, पढ़ना तो पड़ेगा। समझ में आया ना? यार ये एक ऐसी चीज मानता हूं यार कि नहीं, जो ये बड़ा ही मुझे ऐसा लगता है यार, ये ना एक ऐसा फैक्टर है जो तुम लोगों को बहुत सीरियसली सोचना चाहिए। आपके लिए आपका जो दोस्त है, आपका कोर्समेट है, कोर्समेट है यार, वो अपनी जान की बाजी लगाकर आपके लिए अपना सब कुछ लगा देगा अगर आप खतरे में पड़ गए हो तो। कभी अपने कोर्समेट से नहीं लड़ना, कभी अपने कोर्समेट से नहीं लड़ना किसी भी सूरत में। यार कोर्समेट से तो फाइट होनी ही नहीं चाहिए। वो वही आदमी है कि जब कल आप कहीं इंजर्ड हो गए और आप आपकी आपकी ऐसा हो गया होगा कि यार शायद ना मेरी जान चली जाएगी, वो सेकंड थॉट दिए बिना ही आ जाएगा आपको उठाने के लिए कि मेरा दोस्त वहां पे इंजर्ड पड़ा है। कोर्समेट से लड़ाई नहीं करनी चाहिए, हाथापाई नहीं होनी चाहिए। अब दूसरी चीज गाइस, बच्चे मुझसे बहुत पूछते हैं कि क्या मैन हैंडलिंग होती है nda में? Not at all, not at all. ना एज अ जूनियर आपको किसी से मार पड़ेगी, हाथ आपके ऊपर कोई नहीं लगाएगा।
जूनियर हो आप, आपको कोई टच नहीं करेगा। और जब आप सीनियर बनो, इस बात का ख्याल रखना, भारतीय सेना में और national defence academy is very serious on it, very serious यार। आपने हाथ लगाया अभी दिन में किसी अपने जूनियर को, शाम तक आप उस जूनियर के कोर्समेट हो जाओगे। आप हाथ लगा के देख लो nda में, you touch somebody, man handle किया आपने एज अ कैडेट किसी को, नेशनल डिफेंस एकेडमी के ऊपर नो कॉम्प्रोमाइज, कोई सेकंड थॉट ही नहीं होगा, आप तुरंत जूनियर कर दिए जाओगे, छह महीने बैक। मैन हैंडलिंग तो अलाउड है ही नहीं, जूनियर को टच नहीं करना है बिल्कुल, कोर्समेट से भी कोई झगड़ा झंझट नहीं करना। समझ में आ गई मेरी बात? सभी बच्चों को मेरी बात क्लियर है? ओवर स्मार्टनेस नहीं दिखानी। आपने हाथ लगा दिया और ये बात आपके सीनियर ऑफिसर्स तक पहुंच गई तो बॉस कोई नेशनल डिफेंस एकेडमी में आपको बचा नहीं सकता। ठीक है, चलो ओके गाइस, इनडिसिप्लिन पे मैंने आपको बता दिया है। इनडिसिप्लिन तो अक्षम्य है यार, अक्षम्य है, क्राइम है इनडिसिप्लिन। आपने किसी भी तरह का ना इनडिसिप्लिन nda में कर दिया, कुछ किसी भी तरीके की चीज जिसको इनडिसिप्लिन की डेफिनेशन आप सब बच्चे समझदार होगे, अगर उस डेफिनेशन के साथ प्ले करने की कोशिश करी आपने और ऐसा कोई भी कांड कर दिया कि वो इनडिसिप्लिन का कैटेगरी में आता है, किसी भी तरह की बदतमीजी यार, आप जो सोच सकते हो, जो सोच सकते हो, अगर वो बदतमीजी है जो आप जानते हो कि ये बदतमीजी है, आपने ऐसा कुछ कर दिया है, कोई सुनेगा ही नहीं आपकी nda में, आपका कोई लॉजिक ही नहीं सुनेगा। इफ इट इज प्रूव्ड कि आपने गलत किया है, इफ इट इज प्रूव्ड कि आपने गलत किया है, बस आप कोई भी हो, या तो आप nda से निकाल दिए जाओगे या तो आप छह महीने बैक होगे, सिक्स मंथ बैक हो जाओगे, या तो nda से निकाल दिए गए या सिक्स मंथ बैक हो गए। I want you guys to understand यार, ये चीज नहीं होनी चाहिए नेशनल डिफेंस एकेडमी में। इनडिसिप्लिन का मतलब क्या है यार, ये समझाने की जरूरत मुझे नहीं है, पर बदतमीजी जिस चीज को कहते हैं वो बदतमीजी आपको क्लियर होनी चाहिए। I hope I am clear with everyone. Now greatest sin, महापाप क्या है? नेशनल डिफेंस एकेडमी का महापाप क्या है? क्या है महापाप नेशनल डिफेंस एकेडमी का? महापाप आपका है कि आपने अपने सीनियर को डिसरिस्पेक्ट कर दिया। देखो गाइस, nda जब एज अ कैडेट ज्वाइन किया था मैं, तो मेरे को मेरे ओवर स्टडी ने, मतलब जो आपसे दो कोर्स सीनियर होते हैं उनको ओवर स्टडीज कहा जाता है, मेरे को मेरे ओवर स्टडी ने एक चीज बताई थी कि बेटा जैसा तू अपने सीनियर को रहेगा वैसा एग्जैक्टली तेरा जूनियर तुझको देगा। अगर तूने रिस्पेक्टफुल रहा अपने सीनियर्स के लिए, रिस्पेक्टफुल रहा तू अपने सीनियर्स के लिए, तो देख लेना तेरा जूनियर हमेशा तेरे को रिस्पेक्ट करेगा। और यह होता है, आपने अपने सीनियर को डिसरिस्पेक्ट दिखाई, एक पूरी ट्रेल बिगड़ जाएगी कि आपको लोग कंटिन्यूअसली डिसरिस्पेक्ट करेंगे। देखो ये हो सकता है nda में कि एक सीनियर की कोई बात आपको गलत लगी, पर यार उसको एड्रेस करने का तरीका है, आप जाकर उससे बात कर सकते हो। ऐसा नहीं होता है कि सीनियर जूनियर का मतलब सीनियर कान में उंगली डाल के बैठा है कि वो आपकी बात ही नहीं सुनेगा। आप उससे बात कर सकते हो कि बॉस मुझे ये चीज समझ में नहीं आई, सर ये बात मेरे को क्लियर नहीं हुई, या मुझे ये बात गलत लगी है। वो सुनेगा यार, वो जिस एग्जाम को तुम क्वालिफाई किए हो उसी एग्जाम को वो क्वालिफाई किया है, उतना ही स्मार्ट वो भी है, सीनियर भी तुम्हारा। वाई डू यू थिंक कि तुम ज्यादा स्मार्ट हो? हो सकता है सीनियर का अपना कोई पर्सपेक्टिव हो, अपना कोई पॉइंट ऑफ व्यू हो, आप वो समझ लो जो आप शायद ना समझ पाए हो, पर आप किसी भी सूरत में अपने सीनियर को डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकते नेशनल डिफेंस एकेडमी के अंदर, इवन इन सर्विसेज। हाँ ये जरूर है यार, ये nda के अंदर इज वेरी, क्या देखो nda कोई इंजीनियरिंग कॉलेज तो है नहीं ना कि सीनियर के सामने मुंडी झुकाकर बैठे हुए हैं, थर्ड बटन की तरफ देखना है। मैं सुनता हूं बहुत फनी फनी सी चीजें होती है इंजीनियरिंग कॉलेजेस में। National defence academy is national defence academy यार। सीनियर से बात करोगे तो तुमको पहले दिन से तुम्हारा सीनियर बताता है कि आंखों में आंखें डाल के बात करनी है, ऊंची आवाज में बात करनी है। You are not from some चौराहे का इंजीनियरिंग कॉलेज। आंखों में आंखें डाल के बात करके अपनी पॉइंट बता, क्या पॉइंट है, और लॉजिक होगा तो वो सीनियर सुनेगा भी। और नॉट जस्ट इमीडिएट सीनियर, तुमसे चार कोर्स सीनियर भी है अगर कोई, तुम फर्स्ट टर्मर हो और वो फिफ्थ टर्मर है, पर तुम्हारी बातों में लॉजिक होगा तो वो सुनेगा भी। और मजेदार चीज यही है, जो ऑफिसर लाइक क्वालिटी हम बोलते हैं वो ऑफिसर लाइक क्वालिटी ये है कि सामने वाले को भी तो हमने वैल्यू देनी है। ये senior to junior, junior to senior, vice versa दोनों को लगता है। और nda में इस चीज की बहुत वैल्यू है कि अगर तुमने एक, एक तर्कपूर्ण, तर्कसंगत साइंटिफिक बात बोली है तो सामने वाला सुनेगा। और आपको लगता है कि सामने वाला अगर कहीं गलत है तो उसको समझा दो, ठीक तरीके से समझाओ, मतलब ऑफिसर के दायरे में रहकर आप समझाओ। आपने सीनियर की डिसरिस्पेक्ट नहीं होनी चाहिए किसी भी सूरत। आई होप गाइस मेरी बात तुम सभी बच्चों को क्लियर हो गई होगी। नाउ मैं तुम सभी बच्चों को यहां पर फिर से बता देना चाहता हूं कि यार दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आप nda 1 2025 का पेपर दे रहे हो, हार्डली 200 डेज बचे हैं यार, 200 ही दिन बचे, 200 ही दिन बचे हैं। अब यार समय ना बर्बाद करो, बहुत सोचूंगा फिर करूंगा, अभी नहीं करूंगा। और फिर होता क्या है पता है, मुझे मार्च के बाद से बच्चों के मैसेज आने लग जाते हैं कि सर nda क्या एक महीने में निकाला जा सकता है, nda क्या पंद्रह दिन में निकाला जा सकता है? अरे नहीं निकलता यार। जिनका निकल रहा होता है ना कि पंद्रह दिन में मैंने nda निकाल लिया, वो कभी नहीं पूछ रहे होते। उनको पता होता है कि उनका निकल रहा है, वो जेईई की तैयारी कर रहे होते हैं और वो बहुत अपनी सॉलिड तैयारी के साथ बढ़ रहे होते हैं, उनको ये सब चीजों की प्रॉब्लम नहीं हो रही होती। नाउ गाइस, सारे बच्चे यहां पर ध्यान से देख लो, आप Unbox का कोड यूज करोगे ना, Unbox, तो आपको 50% ऑफ मिलेगा इमीडिएटली और सिक्स मंथ का एक्सटेंशन भी मिलेगा, सिक्स मंथ का एक्सटेंशन भी। nda, cds, AFCAT, capf, ssb सभी के लिए है, ओपन है, ओपन है, ठीक है ना, सभी के लिए। और गाइस 50% का डिस्काउंट एंड सिक्स मंथ का एक्सटेंशन। अब ध्यान से देख लो nda वाले बच्चों, nda और cds दोनों का ही कोर्स सितंबर 14 से स्टार्ट हो गया है। जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लो। जब भी देख रहे हो ये वीडियो, ये समझ लो कि ये कोर्स मिस नहीं होना चाहिए। जल्दी से जल्दी ज्वाइन करो, जल्दी से जल्दी आगे बढ़ो, जल्दी से जल्दी आगे बढ़ जाओ। आई होप गाइस मैं सभी बच्चों के साथ क्लियर हो गया हूं। अभी भी किसी बच्चे को किसी भी तरह का शक है तो please guys you can follow us on Telegram and Instagram. कोई और डाउट होगा तो अपना डाउट वहां पूछ सकते हो। So see you very soon guys, जय हिंद।